नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel perfect study GS में। दोस्तों आज हम लोग करने वाले हैं Bihar daroga Mains का प्रैक्टिस सेट नंबर नाइन। इससे पहले दोस्तों हम लोग एट प्रैक्टिस सेट कर चुके हैं, अगर उसे आपने नहीं देखे हैं तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे डेली प्रैक्टिस सेट चलाया जा रहा है। दोस्तों इसमें हम लोग 75 क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे और 25 क्वेश्चन जो बच जाएगा तो हम आपको पीडीएफ दे देंगे, आप लोग वहां से जा करके बना लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में हम टेलीग्राम का लिंक दे देंगे, आप लोग वहां से बना लीजिएगा। दोस्तों हम आपको तीन प्रैक्टिस सेट का पीडीएफ दिए हुए हैं, कल हम आपको जितना भी प्रैक्टिस सेट का पीडीएफ बच रहा है वो कल आपको दे देंगे। और दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सअप, टेलीग्राम के माध्यम से। और दोस्तों कल से कोशिश करेंगे कि सुबह में भी आप लोग के लिए दरोगा का एक डेली टेस्ट लेकर के आएँ। और दोस्तों इसमें अब एक प्रैक्टिस सेट और बच रहा है, आज नौ प्रैक्टिस सेट हो जाएगा, इसमें दस प्रैक्टिस सेट ही दिया हुआ है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक कह रहा है कि कृष्णिका विकिरण उच्चतर अवस्था तक पहुंचने पर तरंगदैर्ध्य कैसा होता है। एक का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, तापमान बढ़ने पर घट जाता है। वायु के विस्थापन नियम के अनुसार जब कृष्णिका विकिरण उच्च अवस्था में होती है तब समग्र विकिरण ऊर्जा बढ़ जाती है। एक ब्लैक बॉडी में अधिकतम उत्सर्जन की तरंग दर अपने तापमान के व्युत्क्रमानुपाती होती है और छोटी तरंग दर प्रकाश उच्च ऊर्जा प्रोटॉनों को संदर्भित करते हैं। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर दो कह रहा है कि जल का घनत्व एक ग्राम सेंटीग्रेड है, यह बिल्कुल सही है। दो का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, चार डिग्री सेंटीग्रेड पर। जल का घनत्व अधिकतम 3.98 डिग्री सेंटीग्रेड पर होता है। जमने पर जल का घनत्व कम हो जाता है और इसका आयतन 9% बढ़ जाता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन। तीन में आपको कह रहा है कि क्वेश्चन नंबर तीन कह रहा है कि जब किसी धातु को लपट पर गर्म किया जाता है तो इलेक्ट्रॉन ऊर्जा को अवशोषित कर लेते हैं और उच्चतर ऊर्जा स्थिति की ओर छलांग लगाते हैं, वे प्रकाश उत्सर्जन करते हैं जिसे हम किसमें देख सकते हैं। तीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, यानी कि उत्सर्जन स्पेक्ट्रम। जब एक धातु के अणु या परमाणु को काफ़ी गर्म किया जाता है तब उसके इलेक्ट्रॉन ताप ऊर्जा को अवशोषित कर उच्च ऊर्जा स्तर को प्राप्त करते हैं और जब यही इलेक्ट्रॉन अपने वास्तविक स्थिति में आते हैं तब प्रकाश के रूप में ऊर्जा का निकास होता है और इलेक्ट्रॉन का ऊर्जा स्तर में यह छलांग उत्सर्जन स्पेक्ट्रम के रूप में प्रदर्शित होता है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है कि खाना पकाने के बर्तनों के नीचे का बाहरी हिस्सा काला क्यों छोड़ा जाता है? चार का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, यानी कि काली सतह ऊष्मा की अच्छी अवशोषक होती है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में कह रहा है कि गैस तापमापी द्रव तापमापियों की तुलना में ज़्यादा संवेदी होते हैं क्योंकि गैस। पाँच का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, यानी कि गैस का प्रसार गुणांक अधिक होता है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर छः। दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। क्वेश्चन नंबर छः कह रहा है कि एक श्वेत तथा चिकनी सतह कैसी होती है? छः का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यानी कि ताप की खराब अवशोषक तथा अच्छी परावर्तक। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सात कह रहा है कि विद्युत तापी साधन के लिए तापी घटक बनाने के लिए जिस मिश्र धातु का प्रयोग किया जाता है वह कौन सी है? सात का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, यानी कि निक्रोम। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आठ कह रहा है कि नींबू के रस में पीएच का अनुमान कितना होता है? आठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, यानी कि सात से कम होता है। नींबू के रस का पीएच मान दो से दो दशमलव सिक्स जीरो, यानी कि दो से दो दशमलव सिक्स जीरो के बीच होता है और यह नींबू के प्रकार पर निर्भर करता है। पीएच एक समाधान भीतर पीएच एक समाधान के भीतर अम्लता या क्षारीयता के विभिन्न स्तरों को व्यक्त करता है पीएच। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा है कि वैद्युत परिष्करण के दौरान विशुद्ध धातु कहाँ पर एकत्रित होता है? नाइन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, कैथोड। धातुओं का परिष्करण उनका शुद्धिकरण है और विद्युत परिष्करण में अशुद्ध धातु को एनोड के रूप में उपयोग किया जाता है और शुद्ध धातु की पट्टी का कैथोड के रूप में तथा धातु के किसी लवण के घोल का विद्युत अपघट्य के रूप में उपयोग होता है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर दस कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सबसे सशक्त स्कंदक है? दस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, एल्युमिनियम क्लोराइड जो है वह आपका सबसे सशक्त स्कंदक है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह कह रहा है कि इनमें से कौन सा सरकार का अंग नहीं है? ग्यारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, यानी कि प्रसार माध्यम जो है यह सरकार का अंग नहीं है। विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका जो है यह आपको सरकार का अंग है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बारह कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी समिति भारत की संसदीय वित्त समिति है?
बारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, ए और सी, यानी कि सरकारी लेखा समिति और सार्वजनिक उप, उपक्रम की समिति जो है यह आपको संसदीय वित्त समिति है। सरकारी लेखा समिति, सार्वजनिक उपक्रम की समिति। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह कह रहा है कि सरकारिया आयोग की नियुक्ति किस प्रश्न की समीक्षा के लिए की गई थी। तेरह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, केंद्र राज्य संबंध। सरकारिया आयोग की नियुक्ति केंद्र राज्य संबंध की समीक्षा के लिए की गई थी और केंद्र एवं राज्यों के मध्य विवाद को सुलझाने के लिए मुख्यतः चार आयोग गठित किए गए, जो कि आपको प्रशासनिक सुधार आयोग, राज मन्नार आयोग, भगवान सहाय समिति एवं सरकारिया आयोग। और सरकारिया आयोग का गठन जो हुआ था वह आपको उन्नीस सौ तिरासी में किया गया था। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह कह रहा है कि भारत में न्यायिक पुनरीक्षण का अधिकार किसको प्राप्त है। चौदह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, उच्च न्यायालय तथा उच्चतम न्यायालय। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह कह रहा है कि किसी व्यक्ति के मौलिक अधिकारों का जब उल्लंघन होता है तो वह किसके पास जा सकता है। पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, उप-, उपरोक्त कोई भी, यानी कि भारत के राष्ट्रपति, भारत के प्रधानमंत्री और सर्वोच्च न्यायालय। किसी व्यक्ति के मौलिक अधिकार का जब उल्लंघन होता है तो वह भारत के राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री या सर्वोच्च न्यायालय में जा सकता है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह कह रहा है कि भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची संबंधित है। सोलह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, भारत की भाषाओं से। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में बाईस अनुसूची भाषाओं की सूची शामिल की गई है और इन भाषाओं को आधिकारिक दर्जा प्राप्त है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह कह रहा है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी शब्द जोड़ा गया। सत्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यानी कि बयालीसवें संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा जोड़ा गया। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह कह रहा है कि भारतीय संविधान के परिरक्षक कौन है। अठारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, उच्चतम न्यायालय। भारतीय संविधान के परिरक्षक उच्चतम न्यायालय हैं और इसके अतिरिक्त कोई ऐसा विवाद जिसके साथ संवैधानिक प्रश्न जुड़ा हो अथवा किसी कानून का अभिप्राय स्पष्ट करना हो, उच्चतम न्यायालय इन विषयों की व्याख्या करता है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस कह रहा है कि हमारे संविधान का कौन सा अनुच्छेद संविधान में संशोधन की प्रक्रिया को निर्धारित करता है। उन्नीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। संविधान के भाग बीस, संविधान के भाग बीस के अनु, अन, अन, संविधान के भाग बीस के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख है और संविधान संशोधन के लिए विधेयक को संसद के किसी भी सदन में पेश किया जा सकता है।
क्वेश्चन नंबर 20 में दे रहा है अनुच्छेद 370। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 370 संबंधित है। दोस्तों यह जम्मू कश्मीर से, से संबंधित था, जो इसको भी समाप्त कर दिया गया है। नेक्स्ट देख लेते हैं 21 में कह रहा है कि भारत के संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे। 21 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4 डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। भारत के संविधान सभा का गठन हुआ था 1946 में। 1946 में गठन किया गया था और पहली बैठक जो हुई थी 9 दिसंबर 1946 को हुई और इसी दिन डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया था और 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष नियुक्त हुए और आपको 13 दिसंबर 1946 को उद्देश्य प्रस्ताव जो है वो आपको पंडित जवाहरलाल नेहरू पेश किए थे 13 दिसंबर को। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 22 कह रहा है कि 22 में कह रहा है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख नहीं किया गया है। 22 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3 वयस्क मताधिकार। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में वयस्क मताधिकार का उल्लेख नहीं किया गया है। अनुच्छेद 326 में लोकसभा और राज्यसभा की विधानसभाओं के लिए निर्वाचन का वयस्क मताधिकार के आधार पर होना उल्लेखित है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं 23 में कह रहा है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किस अभिव्यक्ति का प्रयोग नहीं किया गया है। 23 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4 संघीय। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में संघीय शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है, बल्कि उसके स्थान पर हम भारत के लोग का उल्लेख किया गया है, जो भारत के लोगों को सर्वोच्च प्रभुता की घोषणा करता है और यह ब्रिटेन के सम्राट की प्रभुता से स्वयं को पूर्णतः मुक्त घोषित करती है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 24। 24 में आपको कह रहा है कि संविधान की प्रस्तावना में भारत को कहा गया है। 24 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4 सर्वसत्ताधारी, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और लोकतंत्रात्मक गणराज्य। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 25 कह रहा है कि भारतीय संविधान में कितने अनुच्छेद थे। 25 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1 395 अनुच्छेद थे। मूल संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे। संविधान सभा की सचिवालय की परामर्श शाखा ने प्रारूप समिति के विचार के लिए जो पहला प्रारूप तैयार किया था उसमें 243 अनुच्छेद और 13 अनुसूचियां थी। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 26।
26 में कह रहा है कि 326 ईस्वी पूर्व उत्तर पश्चिम भारत में सिकंदर का अतिक्रमण इनमें से किसके काल में हुआ? 26 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यह नंद के काल में हुआ। जिस समय सिकंदर भारत पर आक्रमण हुआ उस समय नंद वंश का अंतिम शासक घनानंद गद्दी पर था, जिसे परास्त कर चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य वंश की नींव डाली। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 27 कह रहा है इसमें कि महात्मा बुद्ध ने निम्न में से क्या नहीं मानते थे। 27 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, ईश्वर की सत्यता। महात्मा बुद्ध ईश्वर की सत्यता को नहीं मानते हैं। बौद्ध धर्म मूलतः अनिश्वरवादी है, क्योंकि इसमें ईश्वर के स्थान पर मानव प्रतिष्ठा पर बल दिया जाता है और इसे अनात्मावादी इसलिए कहा जाता है क्योंकि यह पुनर्जन्म में विश्वास करता है। नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी तरह हम आपके लिए वीडियो को लेकर के आते रहेंगे। क्वेश्चन नंबर 28 कह रहा है कि कुषाण वंश का सबसे प्रसिद्ध शासक निम्नलिखित में से कौन था? 28 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, कनिष्क। कुषाण वंश का संस्थापक कुजल कटफिसेस के कुषाण वंश का जो संस्थापक था वह कुजल कटफिसेस था और कनिष्क जो था वह कुषाण वंश का सबसे प्रतापी शासक था। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं 29 कह रहा है कि 326 ईस्वी पूर्व में भारत पर किसके नेतृत्व में विदेशी आक्रमण हुआ? उनतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, अलेक्जेंडर, यानी कि अलेक्जेंडर द ग्रेट सिकंदर को कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तीस कह रहा है कि पांड्य वंश की राजधानी किस स्थान पर अवस्थित हुआ करती थी? तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, मदुरई। नेक्स्ट देख लेते हैं। थर्टी वन कह रहा है कि सूफी आंदोलन का संबंध निम्न में से किस धर्म से है? इकतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, यह आपको इस्लाम धर्म से है। सूफी आंदोलन इस्लाम धर्म से संबंधित है। जो लोग सूफी संतों में संतों से शिष्या ग्रहण करते थे उन्हें मुरीद कहा जाता था। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू। थर्टी टू में कह रहा है कि अष्ट प्रधान क्या था? बत्तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, शिवाजी का आठ सदस्यीय मंत्रिमंडल। नेक्स्ट देख लेते हैं थर्टी थ्री में कह रहा है कि लॉर्ड विलियम बेंटिंक भारत का गवर्नर जनरल किस चार्टर एक्ट के द्वारा गवर्नर जनरल बना? तैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस। नेक्स्ट देख लेते हैं थर्टी फोर में कह रहा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के इनमें से कौन से अध्यक्ष नहीं हुए? चौंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, भगत सिंह। पंडित जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस और दादा भाई नौरोजी कांग्रेस के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट देख लेते हैं थर्टी फाइव में कह रहा है कि ब्रिटिश शासकों द्वारा भारतीय असंतोष का नेता किसे कहा? नेता किसे कहा? ब्रिटिश शासकों के द्वारा भारतीय असंतोष का नेता किसे कहा? थर्टी फाइव का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, बाल गंगाधर तिलक को। लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक को ब्रिटिश शासकों द्वारा भारतीय असंतोष का नेता कहा गया था। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स में कह रहा है कि किस भारतीय नेता ने तीनों गोलमेज सम्मेलन में उपस्थित हुए। छत्तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। नेक्स्ट देख लेते हैं और इसमें जान लीजिए कि महात्मा गांधी केवल अब दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन कह रहा है कि किस ब्रिटिश गवर्नर जनरल ने भारत में डाक टिकटों की शुरुआत की। सैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, लॉर्ड डलहौजी। लॉर्ड डलहौजी ने भारत में डाक टिकट रेल तार सेवा की शुरुआत की थी। नेक्स्ट देख लेते हैं थर्टी एट में कह रहा है कि बंगाल विभाजन के समय वायसराय थे। अड़तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, लॉर्ड कर्जन। बंगाल विभाजन के निर्णय की घोषणा उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ पाँच को हुआ था और भारत के तत्कालीन वायसराय लॉर्ड कर्जन द्वारा की गई और विभाजन जो है वह सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच से प्रभावी हुआ। इस विभाजन के द्वारा हिंदू स्वामित्व वाली पश्चिमी क्षेत्रों से बड़े पैमाने पर मुस्लिम बहुल्य वाले पूर्वी क्षेत्रों को अलग किया गया। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन कह रहा है कि असहयोग आंदोलन वापस ले लिया गया क्योंकि। उनचालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, क्योंकि चौरी चौरा घटना के कारण। पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस को चौरी चौरा नामक स्थान पर बाईस पुलिस वालों को जिंदा जला देने के समाचार सुनकर महात्मा गांधी ने ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में आंदोलन को अचानक वापस ले लिया। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस कह रहा है कि महाबलीपुरम में स्थित मंदिर संबंधित है। चालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, पल्लव वंश से। पल्लव शासकों का शासन का पल्लव शासकों का शासनकाल कला एवं स्थापत्य की उन्नति के लिए प्रसिद्ध था। पल्लव शासक नरसिंह वर्मन प्रथम के शासनकाल में महाबलीपुरम में मंडप तथा एकाश्म मंदिर का निर्माण किया तथा पल्लव नरेश नरसिंह वर्मन द्वितीय के शासनकाल में महाबलीपुरम में सूर्य मंदिर का निर्माण किया गया और एकाश्म मंदिर को रथ कहा गया। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर इकतालीस में आपको कह रहा है कि क्षोभ मंडल की मोटाई बढ़ सकती है। इकतालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, गर्मी में। क्षोभ मंडल की ऊपरी सीमा को क्षोभ मंडल सीमा कहते हैं। यह बहुत पतली एवं अस्थायी परत है। संवहन धाराओं द्वारा ऊष्मा को पर्याप्त ऊंचाई तक ले जाने के कारण किसी भी अक्षांश पर क्षोभ मंडल की ऊंचाई शीत ऋतु की अपेक्षा ग्रीष्म ऋतु में अधिक होती है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बयालीस कह रहा है कि सौर प्रणाली में पृथ्वी सूर्य से डैश ग्रह है।
बयालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यह आपको तीसरा ग्रह है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 43 कह रहा है कि आर्कीपेलागो का आशय क्या है। 43 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यह आपको द्वीप है। आर्कीपेलागो का आशय द्वीप है। द्वीप चारों ओर जल से घिरे भूभाग को कहते हैं और इसका क्षेत्रफल अपेक्षाकृत छोटा होता है। नेक्स्ट है 44, 44 में आपको कह रहा है कि मिट्टी और पत्थर के टुकड़ों का पहाड़ी की तल की ओर गमन करना कहलाता है। चौवालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, मृदा अवक्षेपण। मिट्टी और पत्थरों के टुकड़ों का पहाड़ी की तल की ओर गमन करना मृदा अपरदन कहलाता है और यह अपरदन वर्षा के जल तथा नदी जल से होता है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 45 में कह रहा है कि एशिया की सबसे लंबी नदी है। 45 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, यांगसी नदी। यांगसी नदी एशिया की सबसे बड़ी नदी है। इसकी लंबाई सत्तावन सौ संतानवे किलोमीटर है और यह तिब्बत के पठार से निकलकर चीन में प्रवाहित होती है तथा मृत सागर में गिरती है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 46 कह रहा है कि ऑरेंज नदी डैश देश में बहती है। छियालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, यह दक्षिण अफ्रीका देश में बहती है और यह आपको बीस सौ नब्बे किलोमीटर लंबी है। नेक्स्ट देख लेते हैं 47 कह रहा है कि एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप है। सैंतालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, बोर्निया। बोर्निया जो है वह एशिया, एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप है और यह हिंद महासागर में अवस्थित है। इसका क्षेत्रफल जो है आपको सात लाख चौवालीस हजार तीन सौ सत्तर वर्ग किलोमीटर में विस्तृत है। नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें क्योंकि इसी तरह वीडियो जो है आपके लिए प्रैक्टिस सेट का हम लाते रहेंगे। क्वेश्चन नंबर 48 कह रहा है कि मसाला बगीचा राजस्थान के किस शहर से संबंधित है। अड़तालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, जोधपुर। राजस्थान के जोधपुर शहर को मसाला बगीचा कहा जाता है। यहाँ जीरा, काली मिर्च, लाल मिर्च का उत्पादन किया जाता है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 49 में कह रहा है कि हिमालय का कौन सा शिखर भारत के अंतर्गत आता है। उनचास का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, कंचनजंघा। कंचनजंघा जो कि पचासी सौ अंठानवे मीटर इसकी लंबाई है, ऊंचाई है पचासी सौ अंठानवे मीटर और सिक्किम और नेपाल सीमा पर अवस्थित है और यह पर्वत भारत और तिब्बत के बीच जल विभाजन के बहुत अधिक दक्षिण की ओर स्थित है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पचास में कह रहा है कि कौन सा शहर भारत के भौगोलिक केंद्र के सबसे समीप है।
पचास का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक नागपुर। भारत का औद्योगिक केंद्र मुंबई है। नागपुर औद्योगिक केंद्र मुंबई के समीप है और नागपुर संतरों के उत्पादन में अग्रणी है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 51 में कह रहा है आपको कि भारतीय मानक समय और ग्रीनविच माध्यम के बीच कितने समय का अंतर है। 51 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक साढ़े पाँच घंटे का अंतर है। भारत का मानक समय जो है वह इलाहाबाद के निकट मिर्जापुर से गुजरने वाली साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी देशांतर है, जो कि ग्रीनविच टाइम जीरो डिग्री देशांतर है और भारतीय मानक समय ग्रीनविच टाइम से साढ़े पाँच घंटा आगे है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 52 कह रहा है कि भारत का सबसे बड़ा नमकीन पानी का झील कहाँ पर स्थित है। बावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक सांभर। सांभर झील जो है भारत की सबसे नमकीन पानी की झील सांभर झील है और यह राजस्थान में अवस्थित है। नेक्स्ट देख लेते हैं 53, 53 में आपको कह रहा है कि हिमालय का, हिमालय का यू क्या है। हिमालय का यू क्या है। 53 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन एक औषधीय पौधा। हिमालय का यू जो है एक औषधीय पौधा है। क्वेश्चन नंबर 54 में कह रहा है कि किस जनजाति में समस्त गांव का मुखिया गमेती कहलाता है। चौवन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार भील। भील जो है यह राजस्थान की दूसरी बड़ी जनजाति है और भील जनजाति के लोग पहाड़ियों पर छोटे-छोटे गांव बसाकर रहते हैं और ग्राम मुखिया गमेती कहलाता है। भील जनजाति का मुख्य व्यवसाय कृषि एवं पशुपालन है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 55 में कह रहा है कि रजरप्पा किन नदियों के संगम पर अवस्थित स्थल है। पचपन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक दामोदर और भेरा। रजरप्पा जो है वह झारखंड के रामगढ़ जिले में स्थित एक जलप्रपात और तीर्थ स्थल केंद्र है और यह दामोदर और भैरवी नदियों के संगम पर स्थित है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर, वहाँ से मैथ और रीजनिंग है, हम पीडीएफ देंगे, आप लोग बना लीजिएगा वहाँ से। 86 में कह रहा है कि राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी यानी कि एनसीपी की स्थापना किस वर्ष हुई। 86 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो उन्नीस सौ निन्यानवे में। 25 मई 1999 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के तीनों नेताओं को इटालियन मूल की सोनिया गांधी के आईएनसी का नेता बनने पर जोरदार विरोध करने के कारण पार्टी से निष्कासित कर दिया गया। इसके बाद एक नई पार्टी बनाई गई जिसका नाम रखा गया राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी। नेक्स्ट देख लेते हैं 87 में कह रहा है कि निर्वात पंप का आविष्कार किसने किया। सत्तासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक ऑटो वान गेरिक। ऑटो वान गेरिक जो है वह निर्वात पंप के आविष्कारक हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों, यह पुराना दिया हुआ है।
देख लेते हैं एटी नाइन। एटी नाइन में कह रहा है, एटी नाइन में कि अ, एटी नाइन में कह रहा है कि उपन्यास द ग्रेप्स ऑफ रैथ के लेखक एन रैंड है, और ब में कह रहा है कि उपन्यास द फाउंटेन हेड के लेखक जॉन स्टेनबेक है, और स में कह रहा है कि उपन्यास एंसिलरी जस्टिस के लेखक ए एन लेकी है। कौन से कथन सही है यह आपको बताना है। 89 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, अ और ब दोनों, यानी कि द ग्रेप्स ऑफ रैथ के लेखक एन रैंड है, सही है, और उपन्यास द फाउंटेन हेड के लेखक जॉन स्टेनबेक है, यानी कि अ और ब जोन है वो आपका सही है, अ और ब। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नब्बे। नब्बे में आपको कह रहा है कि अप-, अपक्षपात वक्र, अपक्षपात वक्र क्या दर्शाता है। नब्बे का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, दो वस्तुओं से प्राप्त संतुष्टि। उदासीन वक्र एक लेखाचित्र है, यह दो वस्तुओं के संयोजन को दर्शाता है जो उपभोक्ता को समान संतुष्टि और लाभ प्रदान करता है, और उदासीन वक्र का प्रत्येक बिंदु संकेत करता है कि उपभोक्ता दो बिंदुओं के मध्य उदासीन होता है और सभी बिंदु उसे समान लाभ प्रदान करते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं, मिलान इसमें करना है, क्रांति है और नेता है। निम्नलिखित को क्रांति और नेता है मिलान करना है। 91 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यानी कि हरित क्रांति जोन है एम एस स्वामीनाथन, उसके बाद श्वेत क्रांति वर्गीस कुरियन और गुलाबी क्रांति हो जाएंगे दुर्गेश पटेल, यानी कि ऑप्शन नंबर 91 का राइट आंसर ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 92। 92 में कह रहा है कि राज्य में शिशु मृत्यु दर में कमी लाने के लिए दुलारी कन्या योजना किस राज्य ने शुरू की है। 92 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 93 में कह रहा है कि क्वींसबरी नियम एक नियम संग्रह है, क्वींसबरी नियम एक नियम संग्रह है जो निम्नलिखित में से किस खेल पर सीधा प्रभाव डालता है। 93 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, मुक्केबाजी। Hema Malini beyond the dream girl किस लेखक या लेखिका के द्वारा लिखी गई है। 94 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यह हेमा मालिनी के द्वारा लिखी गई है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 95 में कह रहा है कि समान संतुलन सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? 95 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, लियोन वालरस। समान संतुलन विश्लेषण आर्थिक चरों की संख्या समूचे रूप से समूचे रूप में आर्थिक प्रणाली की कार्यप्रणाली समझने के लिए उनके अन्योन्याश्रित और अंतः संबंधों का गहन अध्ययन है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 96 में आपको कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा डिमांड ड्राफ्ट के संदर्भ में सही नहीं है। 96 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, यह धन के अभाव के कारण अस्वीकृत किया जा सकता है, यह सही नहीं है। यह एक पराक्रम लिखत है, यह एक बैंकर चेक है और यह बैंक द्वारा जारी किया जाता है। यह तीनों सही है, लेकिन ऑप्शन नंबर तीन जो है यह गलत हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 97 में कह रहा है कि प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना का मुख्य लक्ष्य क्या है। 97 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, एलपीजी कनेक्शन प्रदान करना। 98 में आपको कह रहा है कि टेलीविजन का आविष्कार किसने किया था। 98 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, यानी कि जॉन बेयर्ड ने। जॉन बेयर्ड जॉन बेयर्ड एक स्कॉटिक इंजीनियरिंग प्रवर्तक और यांत्रिक टेलीविजन के आविष्कारकों में से एक थे। उन्होंने 26 जनवरी 1926 को प्रथम कार्यशील टेलीविजन प्रणाली का प्रदर्शन किया था और वह सार्वजनिक रूप से प्रदर्शित प्रथम रंगीन टेलीविजन प्रणाली और प्रथम विशुद्ध इलेक्ट्रॉनिक रंगीन टेलीविजन पिक्चर ट्यूब के आविष्कारक थे। जॉन बेयर्ड यानी कि टेलीविजन के आविष्कारक। नेक्स्ट देख लेते हैं 99 में कह रहा है कि वॉलीबॉल की एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं। 99 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, छः खिलाड़ी होते हैं। आज का अंतिम क्वेश्चन हो जाएगा, कह रहा है आपको कि निम्नलिखित का मिलान करना है, मंदिर है और भगवान है। हंड्रेड का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यानी कि लिंगराज मंदिर जो उड़ीसा में है वह आपको भगवान शिव का मंदिर है। उसके बाद तिजारा मंदिर राजस्थान जो है भगवान महावीर का है और वेंकटेश्वर मंदिर तिरुपति भगवान विष्णु का है। तो हंड्रेड का राइट आंसर ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। तो दोस्तों यह प्रैक्टिस जो हम लेकर आए थे यह Bihar daroga Mains का प्रैक्टिस सेट नंबर नाइन था। इससे पहले दोस्तों हम लोग आठ प्रैक्टिस सेट कर चुके हैं। अगर उसे आपने नहीं देखे हैं तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। दोस्तों अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में हम टेलीग्राम का लिंक दे देंगे, आप लोग वहां से प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें फेसबुक व्हाट्सएप टेलीग्राम के माध्यम से। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।